मा की ममता, आम के पेड़ पर एक सुरीली नाम की चिडिया रहती थी, उसने खूप सुन्दर घोसला बनाया हुआ था, जिसमें उसके छोटे-छोटे बच्चे साथ में रहते थे, वह बच्चे अभी उड़ना नहीं जानते थे, इसलिए सुरीली उन सभी को खाना लाकर खिला थी, एक दिन जब बरसात तेज हो रही थी, तभी सुरीली के बच्चों को जोर से भूख लगने लगी, बच्चे कूब जोर से रोने लगे, इतना जोर से कि देखते वेक्टे सभी बच्चे रो रहे थे, सुरीली से अपने बच्चों का रोना अच्छा नहीं लग रहा था वह उन्हें चुप करा रही थी किन्तु बच्चे भूंक से तड़प रहे थे इसलिए वह चुप नहीं हो रहे थे सुरीली सोच में पड़ गई इतनी तेज बारिज में खाना कहां से लाओंगी मगर खाना नहीं लाया तो बच्चों को भूंक से कैसे सांत होगी काफी देर सोचने किवा सुरीली ने एक लंबी उडान भरी और पंडी जी के घर पहुँच गई पंडी जी ने प्रशाब में मिले चावल दाल और फलो को आंगन में रखा हुआ था चिडिया ने देखा और बच्चों के लिए अपने मुँ में धेर सारा चावल रख कर ला ल लगे आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही कहानियों के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें